Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि माता रानी आपको क्या मैसेज दे रही हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। तो माता रानी जो है आपको क्या संदेश दे रही हैं, आपको किन चीज़ों को फॉलो करना है, ये हम देखेंगे। माता रानी आपको क्या संदेश दे रही हैं ये हम देखेंगे। तो यहाँ पर आया है एक्सेस, असेस your relationship. Mata Rani आपको क्या मैसेज दे रही हैं ये हम देखेंगे। Clear out the debris. Mata Rani आपको क्या संदेश दे रही हैं ये हम देखने वाले हैं। देखिए दो कार्ड खुद ही निकले हैं। Relinquish control, examine unfinished business. एक कार्ड और हम लेंगे। माता रानी आपको क्या मैसेज दे रही हैं? Appreciate everything, practice visualisation, visualisation, use your wisdom. एक एक कार्ड को एक्सप्लेन करूंगी, वेट कीजिए। Be mindful of conflict, pay attention to your body. एक कार्ड और हम लेंगे। Choose your empower to yourself. और भी हम कार्ड्स लेंगे। माता रानी आपको क्या मैसेज दे रही हैं ये हम देखेंगे। तो माता रानी आपको क्या मैसेज दे रही हैं, यहाँ पर आया है बी ऑफ सर्विस। जो दूसरा कार्ड है release toxic relationship.
तो माता रानी आपको क्या मैसेज दे रही हैं ये हम देखेंगे। यहाँ पर आया है everyone has value, love is your energy, live your bliss. तो ये जो रीडिंग है ये किसी के भी साथ मैच हो सकती है, जिसको भी माता रानी संदेश देना चाहती है ये रीडिंग उन्हीं के साथ जो है मैच हो सा हो, होगी या रिजोनेट होगी, है ना। अगर आप personal reading चाहते हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो कार्ड आया वो आया है असेस your relationship. आपको अपनी रिलेशनशिप के बारे में असेस करना है, मूल्यांकन करना है। क्या आपकी रिलेशनशिप ऐसी है, हेल्दी है? क्या आपकी रिलेशनशिप ऐसी है जो कि आपको सपोर्ट करती है, आपको हर काम में मोटिवेट करती है? एक हेल्दी रिलेशनशिप है या एक टॉक्सिक रिलेशनशिप है? अगर आपकी रिलेशनशिप में आपको सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेस मिल रहा है, अगर आपको रिलेशनशिप में सिर्फ और सिर्फ परेशानियां, अपमान, टेंशन, ग्रीफ, इस तरह की चीज़ें आपकी लाइफ में हो रही हैं, तो माता रानी आपको ये मैसेज दे रही हैं कि अगर आपकी रिलेशनशिप अच्छी नहीं है जिसके भी साथ, चाहे वो आपका के पेरेंट्स हों, चाहे वो आपके भाई बहन हों, चाहे वो आपके इन लॉज हों, चाहे वो फ्रेंड हो, ऐसा कोई भी इंसान जो कि सिर्फ और सिर्फ आपको स्ट्रेस दे रहा है, आपको परेशानी दे रहा है, आपको ग्रीफ दे रहा है, आपको ये कह सकते हैं कि इंसल्ट कर रहा है, तो उस रिलेशनशिप को आपको छोड़ देना चाहिए। उस रिलेशनशिप का होना नहीं ही नहीं बेहतर है। तो ऐसी रिलेशनशिप का होना नहीं ही अच्छा है, है ना। मतलब इस ऐस, इस तरह के अगर रिलेशनशिप को आप फेस कर रहे हैं अपनी लाइफ में, तो आप ऐसे रिलेशन को जो है वो आप छोड़ दें, त्याग दें। क्लियर आउट द डेब्रीज, जो भी आपके घर में क्लटर है, जो भी आपके घर में कूड़ा करकट यूजलेस चीज़ें हैं, उनको आप क्लियर कीजिए, उनको आप हटा दीजिए। साथ साथ अगर आपके दिमाग में भी जो है कोई क्लटर चल रहा है, कोई फालतू के विचार हैं, कोई फालतू की सोच है, स्ट्रेस है, उसको भी आप रिलीज़ कीजिए, है ना। जो क्लटर होता है, चाहे वो आपके घर से हो, चाहे वो आपके दिमाग से, उसको आप निकाल बाहर फेंकिए, क्योंकि वो क्लटर जो है आपको आगे ग्रो करने नहीं देगा, आपको स्टक कर देगा।
आपकी एनर्जी को, आपकी एनर्जी फील्ड को, है ना। तो आपके लाइफ में जो भी क्लटर हो, चाहे वो घर में हो, चाहे वो दिमाग में हो, जो भी नेगेटिव थॉट्स हो, उनको आप क्लियर आउट कीजिए। ऐसे लोगों को कंट्रोल करना छोड़ दीजिए जो कि आपको परेशानी दे, है ना। किसी भी इंसान को कंट्रोल करना छोड़ दीजिए, क्योंकि अगर आप किसी को कंट्रोल करते हैं तो उसमें भी आपकी एनर्जी जो है वेस्ट होती है। तो आप किसी को भी कंट्रोल करना छोड़ दीजिए, है ना। आप किसी भी सिचुएशन को, कि भी, किसी भी इंसान को जो है कंट्रोल करने की कोशिश नहीं कीजिए। एग्जामिन अनफिनिश्ड बिजनेस, जो भी आपके अनफिनिश्ड काम हैं, जो भी आपके अपूर्ण कार्य हैं, उनको पूरा करें, है ना। उनको पूरा करने की कोशिश करें। साथ साथ जो यहाँ पर कार्ड आया है वो आया है अप्रिसिएट एवरीथिंग। जो कुछ भी आपके पास है, माता रानी आपको बोल रही है कि जो कुछ भी है आप उसमें संतुष्ट रही है, उसको अप्रिसिएट कीजिए, चाहे वो थोड़ा है, चाहे वो कम है, चाहे वो ज़्यादा है। हमेशा संतुष्टि रखिए, जो भगवान ने दिया है उसमें आप संतुष्ट रहिए, उसको अप्रिसिएट कीजिए और ईश्वर का शुक्रिया अदा कीजिए, उसका, भगवान का, ईश्वर का शुक्रिया करें जो कुछ भी आपको दिया है। क्योंकि क्या होता है ना, कभी-कभी हम दूसरों को देखकर बहुत विचलित हो जाते हैं, दूसरे आगे बढ़ते हैं, दूसरे जो है ग्रो करते हैं, दूसरे, दूसरे लोग ये खरीद रहे हैं, दूसरे लोग वो खरीद रहे हैं। तो क्या होता है कि हम जो है दूसरों को देखते हैं और आप, आपको जो कुछ चीज़ें दी हैं आप उनको नहीं देखते हैं। मतलब एक असंतुष्टि वाला जो एटीट्यूड आप अपनाते हैं उसको छोड़ दीजिए। हमेशा जीवन में जब भी आपको सुकून से रहना है तो हमेशा अपने से नीचे स्तर के लोगों को अगर आप देखेंगे तो आप बहुत सेटिस्फेक्शन अपनी लाइफ में फील करेंगे। और जहां आप अपने से ऊपर स्टेटस वाले लोगों को देखेंगे, आपके दिमाग में जो है हलचल मची रहेगी या शांत रहेगा आपका दिमाग। तो जो कुछ भी दिया है आपको ईश्वर ने, उस पर आप संतुष्ट रहिए। प्रैक्टिस विजुअलाइजेशन, विजुअलाइजेशन प्रैक्टिस कीजिए और उन चीज़ों का विजुअलाइजेशन जो कि पॉजिटिव चीज़ें आप अपनी लाइफ में चाहते हैं उनको आप विजुअलाइज कीजिए कि वो आपकी लाइफ में आ रही हैं। कभी भी नेगेटिव चीज़ों को नहीं सोचें, क्योंकि जो हम सोचते हैं वही चीज़ें हम क्रिएट करते हैं अपनी लाइफ में। तो हमेशा पॉजिटिव चीज़ों को सोचिए। नेगेटिव थॉट्स आता है कोई तो उसे पॉजिटिव थॉट के द्वारा कट कर दीजिए, है ना। तो आपको पॉजिटिव विजुअलाइजेशन की प्रैक्टिस करनी चाहिए। जो कुछ भी आप भविष्य में चाहते हैं कि आपके भविष्य में आपकी फैमिली ऐसी हो, आप आगे इस आ, मुकाम पर पहुँचे, तो जो भी आपका एक ड्रीम है उसको आप विजुअलाइज करें, है ना। यूज़ योर विजडम, हमेशा जो है अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करें, क्योंकि लोग हमें जैसा दिखाते हैं, जैसा बताते हैं, हम वैसा देखने लगते हैं। कभी-कभी अपनी बुद्धि का उपयोग नहीं करते, अपनी जो ब्रेन है उसको नहीं यूज़ करते, है ना, और दूसरों के कहे अनुसार चलते जाते हैं, दूसरों की बातों में आते जाते हैं। तो हमेशा अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करें। बी माइंडफुल ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, जब भी कोई कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो तो बहुत माइंडफुल रहें, मतलब कॉन्फ्लिक्ट में बहुत सोच समझ के जो है रिएक्शन दें, क्योंकि कभी-कभी जो रिएक्शन है आपके लिए खतरा पैदा कर सकता है, आपके लिए परेशानी क्रिएट कर सकता है। तो जब भी कोई किसी भी तरह का कॉन्फ्लिक्ट रहे तो उसमें आप बहुत सोच समझ कर उस सिचुएशन को डील करें। जो नेक्स्ट है वो है pay attention to your body. हमेशा अपनी बॉडी के ऊपर ध्यान दीजिए। कभी-कभी हम क्या होता है कि हम अपने कामों में, अपने करियर में, अपने प्रोफेशनल लाइफ में, अपनी हाउस होल्ड ज़िंदगी में, अपने घरेलू ज़िंदगी में, अपने घर के रोज़ के कामों में हम कभी-कभी अपने आप को भूल जाते हैं, अपने आप पर फोकस नहीं कर पाते और हम कभी-कभी अपनी बॉडी को ध्यान पर ध्यान नहीं दे पाते। कभी-कभी हमारा शरीर बोलता है कि हम थक गए हैं, अब अब आराम कर लें, अब रेस्ट कर लें, बट आपको लगता है मैं ये काम कर लूँ, वो काम कंप्लीट कर लूँ, लेकिन आपका शरीर थक रहा है, आप अपनी बॉडी की को अंडरस्टैंड नहीं कर रहे हैं, आप अपनी बॉडी की नहीं सुन रहे हैं, है ना, क्योंकि आपका शरीर थक गया है बहुत, अब उसको रेस्ट चाहिए, लेकिन आप उसको रेस्ट नहीं दे रहे हो। तो इस तरह से आपको अपने ऊपर, अपनी बॉडी पर फोकस करना है, ध्यान देना है। Choose to empower yourself, आपको ऐसी चीज़ों का चुनाव करना है जो कि आपको सशक्त बनाए। हमेशा जीवन में किसी के भी ऊपर निर्भर ना रहें, और स्पेशली आज के समय में हमेशा अपने आप को एक सशक्त पर्सनालिटी बनाएं, एक सशक्त व्यक्तित्व। आप एक अपने आप को एम्पावर करें, है ना। साथ साथ बी ऑफ सर्विस, हमेशा दूसरों की सेवा करें। जब हम किसी की सेवा करते हैं, जब हम किसी की हेल्प करते हैं, सेवा करते हैं, तो क्या होता है, वो हमें ब्लेसिंग्स देता है और वो ब्लेसिंग्स जो हैं वो ईश्वर तक जाती हैं। वो ब्लेसिंग्स जो है हमारे को एक तरह से ये कह सकते हैं कि हमें कभी-कभी हम परेशानी में चले जाते हैं और उन्हीं ब्लेसिंग्स की वजह से हम बाहर आ जाते हैं इतनी जल्दी, इतनी फास्ट कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो हमेशा दूसरों की सेवा करें, आप लोगों की सेवा करें जो ज़रूरतमंद हैं उनको भोजन कराएं, जो गरीब हैं उनको मदद करें, कपड़ों से, अनाज से, है ना, पक्षियों की सेवा करें, जानवरों की सेवा करें, उनको खिलाएं, उनके लिए पानी रखें, है ना। तो क्या होता है, जब हम सर्विस करते हैं तो हमारे को बहुत सारी ब्लेसिंग्स मिलती हैं। जब हम किसी की मदद करते हैं तो बहुत सारी दिव्य शक्तियाँ, जिनको हम एंजल्स बोलते हैं, वो हमारे आसपास होती हैं और वो हमको ब्लेसिंग्स देती हैं। वो हमारे, वो हमको देखकर बहुत खुश होती हैं और जब हम परेशानी में होते हैं ना तो वो हमारी बहुत जल्दी हेल्प करती है और हमेशा हमारा प्रोटेक्शन करके चलती हैं। तो हमेशा दूसरों की सेवा करें। रिलीज़ टॉक्सिक रिलेशनशिप, ऐसे रिलेशन जो कि आपको सिर्फ और सिर्फ दुख देते हैं, जो सिर्फ आपको परेशानी देते हैं, जो कभी भी आपकी वैल्यू नहीं समझते हैं, ऐसे रिलेशनशिप को रिलीज़ कर दीजिए, ऐसे रिलेशन को छोड़ दीजिए। वो आपको कभी नहीं समझ पाएंगे, चाहे आप उनके लिए, चाहे वो कोई भी हो। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हम लोगों के लिए, अपनों के लिए इतना करते, लेकिन वो हमको समझते नहीं हैं, वो उल्टा हमारे पे ब्लेम्स, हमारे को तोहमत देते जाते हैं, कभी हमारी फीलिंग्स को नहीं समझते, कभी हमारे को अप्रिसिएट नहीं करते। तो ऐसे रिलेशनशिप होने से तो नहीं होना अच्छा है। आप ऐस, इस तरह के जो भी रिलेशन हो उनको आप रिलीज़ करिए, जो आपकी अहमियत को नहीं समझते, जो आपकी कदर नहीं करते। Everyone has a value, हर एक की वैल्यू करें, हर एक इंसान की एक वैल्यू है, एक रिस्पेक्ट है। छोटे से छोटा इंसान, छोटे से बड़े से बड़ा इंसान, हर एक की एक वैल्यू होती है, उसको रिस्पेक्ट करें, उसका आदर करें, सम्मान करें, क्योंकि वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता। पैसा आज है कल नहीं है। पैसा जो है वो हाथ का मेल होता है और लोग जो है पैसा देखकर लोगों की वैल्यू करते हैं, उनकी रिस्पेक्ट करते हैं, उनके कपड़े, उनका ड्रेसिंग सेंस, उनका ड्रेसिंग स्टाइल देखकर उनकी रिस्पेक्ट करते हैं। तो ये सब करना छोड़ दीजिए। कभी भी किसी को ऊपरी उसके, अ, बनावट से या ऊपरी उसके अपीयरेंस से उसको कभी भी जो है जज मत, अ, मतलब रिस्पेक्ट मत दीजिए। हर एक इंसान की एक रिस्पेक्ट है।
एक समय की बात होती है, है ना। वो एक आरती आपने सुनी है ना लक्ष्मी जी की, कि जिस घर में तुम रहती सब सद्गुण आता, सब संभव हो जाता, मन नहीं घबराता। तो पैसा जिसके पास आता है तो उसके पास बुद्धि भी उस तरह से रहने की, बनने की और पहनने की आ जाती है, है ना। तो हर एक इंसान को वैल्यू करिए। लव इज़ योर एनर्जी. आपकी एनर्जी सिर्फ और सिर्फ प्रेम करना है। हमेशा प्रेम करें दूसरों से, ये नहीं कि हम किसी को मैनिपुलेट करें। हमेशा दूसरों से प्रेम करें, हमेशा एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखें जीवन में। और जो इंसान पॉजिटिव एटीट्यूड रखता है, जो अंदर से बहुत अच्छा होता है, नेक होता है, है ना, उसके साथ भगवान होते हैं। जो सरल कहते हैं ना कि जो सरल और सीधा इंसान होता है उसके साथ हमेशा भगवान रहते हैं। तो आपकी जो एनर्जी है वो सिर्फ और सिर्फ लव है, प्यार है। आप पक्षियों को प्यार करें, आप हर एक इंसान से प्यार करें, है ना। क्योंकि देखिए बुराइयां इंसान में होती हैं, उसकी बुराई से जो है आप नफ़रत करें, उसकी, उस इंसान से मत करिए, है ना। तो लिव योर ब्लिस, अपनी ब्लिस में रहें, हमेशा एक ब्लिस में रहिए, एक सेटिस्फेक्शन में रहिए, है ना। अपने अपने आत्मा का, अपनी सोल का भी एक जो होता है, एक आनंद होता है। और जब ये वो लोग जानते हैं जो मेडिटेशन करते हैं, जो स्पिरिचुअलिटी से बहुत अटैच हैं। देखिए जब आप, आपने देखा होगा, जब आप अंधेरे से उठते हैं, जब सूरज उगने से जब हम पहले उठते हैं, और आप अपना एक, एक दिन उठ के देखिए, आप सुबह सूर्योदय होने से पहले उठिए आप, और उठ के आप जो स्नान कीजिए, आप पूजा कीजिए, है ना, सुबह सुबह। और आप जब सुबह सुबह उठेंगे ना, बहुत अर्ली मॉर्निंग, और फिर आप देखेंगे अपने अंदर चेंजेस, आपको पूरा दिन बहुत प्रसन्नता अपने आप में ही लगेगी। क्योंकि जब हम सुबह सुबह उठते हैं ना, जब हम ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं ना, तो वो जो मुहूर्त होता है उस समय में कहते हैं कि जो भगवान, जो ईश्वरीय शक्तियाँ होती हैं, जो एंजल्स होते हैं, वो धरती पर आ जाते हैं उस समय। इतना सुंदर नज़ारा होता है धरती का, और दिव्य शक्तियाँ उस समय जागृत होती हैं। उस समय का जो वातावरण होता है बहुत सात्विक होता है। और उस वातावरण में जब हम सुबह उठते हैं, और आप देखना अंधेरे से उठो जब पाँच बजे करीब, पाँच साढ़े पाँच बजे करीब जब अंधेरा रहता है, और उस समय आप देखो इतना अच्छा लगता है। आप उठ के देखना, तीन दिन आप उठ के देखना, आप अपना नियम बनाओ, एक दिन उठ के देखो और फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि कैसा लगता है। बहुत ही अच्छा फील होता है और हमारे अंदर एक सात्विकता आती है।
हमारे अंदर जो छुपी हुई हमारी जो आ, कह सकते हैं शक्तियाँ होती हैं वो जागृत होती हैं और हम जीवन में तरक्की करते हैं। जो कहते हैं कि सुबह सूरज उगने से पहले जो उठता है वो हमेशा जीवन में सफलता को पाता है। और उठने के बाद क्या करते हैं, कई लोग तो जैसे उठ ही जाते हैं, लेकिन कुछ लोगों का एक नियम होता है, जब सो के उठते हैं तो उस, उस समय आपको क्या करना चाहिए, जैसे ही हम सोकर उठें, उठकर बैठ जाएं और उठकर बैठकर आपको ऐसे अपनी हथेलियों को देख देखना है, ऐसे रखकर, और आपको ये जो श्लोक है ये पढ़ना है, कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, मतलब ये वाला भाग, कराग्रे वस्ते लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती कर मूले तू गोविंद। मैं ये बता रही हूँ कि कहाँ पर है, कराग्रे जो भाग है वो यहाँ है, कर मध्य यहाँ है और कर मूले यहाँ है। तो आपको जब आप हथेली को देखोगे अपनी, तो आपको ये वाला श्लोक अवश्य ही पढ़ना चाहिए, निहारना है अपनी हथेलियों को और ये बोलना है, कराग्रे वस्ते लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती कर मूले तु गोविंद प्रभाते कर दर्शनम। और ऐसे रब करके ये जो हाथ है अपनी आँख से ले जाकर पूरे चेहरे पर जो है फेर लीजिए। उसके बाद जब आप बेड से नीचे पाँव रखेंगे तब आपको एक, तब भी एक श्लोक है वो मुझे याद नहीं है, तब भी एक जो पृथ्वी माता का एक श्लोक है उसको बोला जाता है। तो आपको मन में ऐसा इंटेंशन देना है कि पृथ्वी माता कि मुझे क्षमा करें, मैं आपके ऊपर पाँव रख रहा हूँ, इसके अलावा मेरे पास कोई चारा भी नहीं है अगर आपके ऊपर पाँव ना रखूँ तो। और सबसे पहले आपको ज़मीन के पाँव छूना है, फिर आपको सीधा पाँव जो है नीचे उतारना है अपना। इस तरह से जब आप अपना नियम एक बनाएंगे तो जीवन में हर क्षेत्र में, जिस क्षेत्र में भी आप जाना चाहते हैं, उस सॉरी उस हर क्षेत्र में आपको जो है सफलता मिलेगी। तो इस तरह से जो है आपको माँ भगवती जो है आपको मैसेज दे रही है, आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव चीज़ों से दूर रहना है, है ना। ना ही नेगेटिव थॉट्स लाइए, अपने दिमाग को काम रखिए, अपने दिल को शांत रखिए, जो कुछ है उसी में संतुष्टि रखिए जीवन में, और हमेशा दूसरों से प्रेम करें, दूसरों की हेल्प करें, दूसरों की सहायता करें, दूसरों को समझने की कोशिश करें। क्योंकि क्या होता है कभी-कभी हम दूसरों को समझ नहीं पाते हैं। सामने वाला आपको बता रहा है, सामने वाला आपको बोल रहा है, आपको शब्दों से बोल रहा है, तो आप समझ नहीं पा रहे हैं। और वैसे तो इंसान जो है जानवरों की भाषा समझ लेता है, जानवरों के एक्सप्रेशन, और कभी-कभी अपने जो बोलते हैं वो नहीं समझ पाता। तो जीवन में अपने आप के आसपास जो लोग हैं उनको समझने की कोशिश करिए।
उनको समझिए, उनको जानिए, है ना, फिर उनको जज कीजिए। तो ये थे मैसेज, अर्जेंट मैसेज है ये माता रानी के। इन सब मैसेज को आपको ज़रूर फॉलो करना है। और thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।